हेलो फ्रेंड्स, आज हम बना रहे हैं इंस्टेंट बनने वाला स्नैक। आप इसको मिनटों में बनाकर खा सकते हैं। अचानक मेहमान आ जाए तो आप उसी टाइम इसको बनाकर खिला सकते हैं। तो अगर चाय के साथ आपको भूख लगी है, कुछ खाने का मन हो तो इसे झटपट आप बनाकर उस टाइम भी इसको खा सकते हैं। ये नाश्ता बहुत जल्दी तैयार हो जाता है और खाने में इतना टेस्टी है, ऊपर से इतना क्रंची है, अंदर से उतना ही सॉफ्ट भी है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। उससे पहले फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आती हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो चलिए इसको बनाने के लिए सबसे पहले ली है मैंने एक कढ़ाई। तो कढ़ाई में मैंने डेढ़ कटोरी पानी डाला है। आप जितनी सूजी लेंगे उसका आपने डबल पानी लेना है। उसमें मैंने डाला है आधा चम्मच नमक। तो नमक डालकर इसको मिक्स कर लेंगे। पानी को गर्म होने देंगे। जब पानी हमारा गर्म हो जाएगा तो उसके बाद आधी कटोरी से ज़्यादा ली है मैंने सूजी। तो डेढ़ कटोरी पानी लिया था तो मैंने आधी कटोरी से ज़्यादा सूजी ली है। ये बारीक सूजी है। अगर आपकी मोटी सूजी हो तो पहले आप इसको मिक्सर ग्राइंडर में ग्राइंड कर लें, उसके बाद यूज़ कीजिए। तो एक से दो मिनट बाद हमें इसको पका लेना है। तो इसे चलाते हुए एक से दो मिनट हो गए थे, इसने कढ़ाई छोड़ना शुरू कर दिया है। तो इस तरीके का बैटर हमारा होना चाहिए। तो इसको थाली में निकाल लेंगे और इसे ठंडा कर लेंगे। इसे हमने बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं करना है, बिल्कुल जब ये हल्का सा गर्म हो, छूने लायक हो, इतना इसको ठंडा करना है। जब ये इतना ठंडा हो जाएगा तो उसके बाद दो मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू लिए हैं जिनको मैंने कद्दूकस कर लिया है, उसको भी हम उसमें डाल लेंगे। उसके बाद दो हरी मिर्च ली है बारीक काट के और थोड़ा सा लिया है धनिया और हल्की सी ली है मिर्च। मिर्च में यहाँ पर ग्रीन चिली भी डाली थी, इस करके मैं यहाँ पर थोड़ी मिर्च का इस्तेमाल कर रही हूँ। आधा चम्मच मैंने यहाँ पर लिया है चाट मसाला। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे, मिक्स करके रख लेंगे। उसके बाद हाथों पे थोड़ा सा तेल लगा लेंगे और उसमें से जो बैटर है वो ले लेंगे। तो हमें एक बड़ा सा पेड़ा लेना है। तो बड़े से पेड़े को लेकर हल्का सा हम इसको स्मूथ कर लेंगे। उसके बाद इसको हमें बेल लेना है। तो बेलन पे भी हम थोड़ा सा तेल लगा लेंगे जिससे जो हमारा बैटर है वो बेलन पे चिपके नहीं। तो इस नाश्ते को हमें थोड़ा सा मोटा ही रखना है, बिल्कुल पतला नहीं करना है, वरना आपका स्नैक अच्छा नहीं बनेगा। और चाकू की सहायता से हम इसके सारे किनारे हैं वो काट लेंगे। तो इस तरीके से काट लेने के बाद बीच में एक स्क्वायर सा शेप हमें चौरस सा पीस तैयार हुआ है, उसमें से भी हम इसके चार भाग कर देंगे। चार भाग कर लेने के बाद बीच में से भी हमें इसे काट कर लेना है। तो इस तरीके के जो है वो ट्रायंगल हमने तैयार करने हैं। आप चाहे गोल जैसी आपका मन करे उस तरीके की शेप दे सकते हैं। कढ़ाई ली है, कढ़ाई में तेल जब गर्म हो जाएगा तो हम उसमें एक एक नाश्ते को डालते जाएंगे। इसे हमने हाई फ्लेम पे तलना है, वरना आप लो टू मीडियम पे गैस पर करोगे तो आपकी जो नाश्ता है वो तेल ज़्यादा सोख करेगा। तो हाई फ्लेम पर इसे हमें तल लेना है। एक से दो मिनट के लिए इसे पहले हम इसे बिल्कुल नहीं छेड़ेंगे। उसके बाद जब ये एक तरफ से गोल्डन ब्राउन होना शुरू कर देगा तो दोनों तरफ से हम इसे क्रिस्पी होने तक इसको तल लेंगे और प्लेट में इसको निकाल लेंगे। तो सारे नाश्ते को इसी तरीके से तैयार कर लेंगे। नाश्ता तैयार हो जाने के बाद देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है। यकीन मानिए फ्रेंड्स, खाने में ये बहुत ही क्रिस्पी क्रंची बना था। तो एक बार इसको ज़रूर ट्राई करना। ये नाश्ता आपके बच्चों को, मेहमानों को, आप इंस्टेंट को बना के जब आपका मन हो उस टाइम इसको बना के खा सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर लिया है सॉस, मैं सॉस के साथ इसको एंजॉय कर रही हूँ। आप चाय के साथ, हरी चटनी के साथ या आपका जैसा मन हो उस टाइम इसको बनाकर खा सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं लेके आऊँगी आपके लिए ऐसी ही बेहतरीन रेसिपी। तब तक के लिए बाय।